हेलो फ्रेंज, आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी लड़किया अपनी रिलेशनशिप को स्टार्ट करने वाली होती हैं और वो किसी तलाग शुदा व्यक्ति यानि की पुरुष के साथ अपने संबंद बनाने के बारे में सोच रही होती हैं तो उसके कई फायदे और कई नुकसान बहुत सारे लोग हमें समझाते हैं चलिए आज जानते हैं मेरी इस वीडियो के जरीए कि अगर आप किसी तलाग शुदा पुरुष को डेट कर रहे हैं तो उसके क्या फायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं दोस्तो चलिए पहले बात करते हैं फायदे के बारे में दोस्तो अगर आप किसी तलाग शुदा पुरुष को डेट कर रहे हैं तो इसके आपको काफी फायदे हो सकते हैं क्योंकि वे अनुभवी होते हैं इसी लिए आपको बहतर राय दे पाते हैं फिर चाहे वो रिलेशन्शिप हो या फिर आपका कामकाथ ही क्यों न हो रिश्टे को आगे बढ़ाने के लिए दोनों ही पहलों से समझदारी के साथ काम करना बहुत दरूरी होता है लेकिन अगर आप एक तलाग शुदा व्यक्ति के साथ डेटिंग कर रही हैं तो ऐसा करते समय आपको काफी ज्यादा सीखने को मिलता है क्योंकि वो पुरुष आपसे काफी ज्यादा अनुभवी है इसलिए सारी चीज़ों को अच्छे से हैंडिल करके और अच्छे से साथ में लेकर चल सकते हैं आपको अच्छे तरीके से संभाल सकते हैं आपका ध्यान किसी नए नवेले बॉयफिट से ज्यादा रख सकते हैं और आपकी जरूरतों को भी काफी आसानी से पूरा कर सकते हैं लेकिन जहां फायदे होते हैं वहां नुकसान भी होते हैं अगर आप किसी तलाक शुदा पूरुष को डेट कर रही है तो आपको ये जाने के बहुत जरूरत है कि ये दीवे तलाक शुदा है तो वो आपके साथ भी संबंद बनाने से पहले हजार बार सोचेंगे क्योंकि वो पहले से ही दर्द की इस रहा से भुजर चुके हैं और वो वापस से उस दर्द को जहनना नहीं चाहेंगे इसलिए इस विकट परिस्थिते से निकलने के लिए आपको भी काफी ज्यादा परिशानिया हो सकती है हो सकता है कि वो आप पर जल्दी विश्वास ना करें और अगर वो आप पर जल्दी विश्वास नहीं करेंगे तो आपका relationship भी काफी ज़्यादा डामाडोल हो सकता है इसलिए अगर आप किसी तलाग शुदा पुरुष को डेट कर रहे हैं तो आपको अपने अंदर धहरे रखना होगा ताकि आप अपने आपको भी उनको साबित कर सके और उनके मन में जो चल रहा है उसे भी आसानी से जान सके तो दोस्तो ये है फायदे और नुक्सान किसी तलाग शुदा पुरुष को डेट करने के इन्हें ध्यान में ज़रूर रखे मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटीड वीडियोस को लेकने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए